हाय फ्रेंड, हार्दिक स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल घरेलू इलाज पर। दोस्तों आज की वीडियो में जानेंगे मोटापा बढ़ाने का आसान घरेलू तरीका। तो दोस्तों अगर आप भी दुबलेपन की समस्या से परेशान हैं और आप भी चाहते हैं अपने वजन बढ़ाना, मोटापा होना, तो हमारे यह वीडियो एक बार आखिरी तक के ज़रूर देखें। और आज के हमारे वीडियो में बताया जा रहे हैं उपाय का प्रयोग करें, इससे आपके वेट तेज़ी से बढ़ने लगेंगे और आप हम हमेशा हमेशा के लिए अपने दुबलेपन की समस्या से छुटकारा पा सकते हो। अगर आपके गाल पिचके हुए हैं, गालों को फुलाना चाहते हो, अपने दुबलेपन को दूर करना चाहते हो और आप भी बॉडी बिल्डर जैसे बनना चाहते हो, तो हमारे यह वीडियो आखिरी तक के ज़रूर देखें। और हमारे वीडियो में बताया जा रहे घरेलू नुस्खे का प्रयोग करें, आयुर्वेदिक दवा का प्रयोग करें। तो दोस्तों यह दवा बताने से पहले और किस तरह से इसका उपयोग करना है ये सब बताने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किए तो subscribe जरूर कर लीजिए और जो बाजू का बेल आइकन है उसे भी दबा दीजिए, ताकि जैसे मैं वीडियो डालूँ मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों इस दवा का प्रयोग किस तरह से करना है और कैसे करना है जान लीजिए। सबसे पहले यह दवा का नाम जान लीजिए। दोस्तों इस दवा का नाम है सतावर चूर्ण। जी हाँ दोस्तों, ये सतावर चूर्ण है और ये वेट को तेज़ी से बढ़ाने का काम करता है। अगर आपके पिचके हुए गाल हैं तो पिचके हुए गालों को फुलाने का काम करता है। अगर आप मसल बढ़ाना चाहते हो तो मसल बढ़ाने का काम करता है। तो सबसे आपको सबसे पहले कहाँ जाना है, आप पतंजलि दुकान चले जाइए या जहाँ पे वैद्यनाथ का दवा मिलता है वहाँ पे चले जाइए, या आप पंसारी दुकान भी जा सकते हो। और पंसारी दुकान में जाने के बाद वैद्यनाथ की आपको सतावर चूर्ण लाना है और दोस्तों आपको पतंजलि की अश्वगंधा चूर्ण लाना है। ये आपको दोनों किसी भी पंसारी दुकान पे मिल सकते हैं या आपको ये पतंजलि दुकान में मिलेंगे और हो सकता है तो ये आपको वैद्यनाथ की दुकान में मिल जाएंगे, या दोनों दवा आपको एक ही दुकान में भी मिल सकते हैं। अब इसका प्रयोग आपको किस तरह से करना है चलिए जानते हैं। तो दोस्तों आप इस तरह से एक गिलास दूध रख लीजिए। अब इस एक गिलास दूध में आपको इन दोनों पाउडर का उपयोग करना है, प्रयोग करना है। तो दोस्तों आप इस तरह से एक चम्मच ये सतावर चूर्ण ले लीजिए और आपको एक चम्मच अश्वगंधा चूर्ण लेनी है। ये देख लीजिए, आपको एक चम्मच अश्वगंधा चूर्ण लेनी है। दोस्तों आपको एक चम्मच से ऊपर मात्रा नहीं लेनी है। इस तरह से दोस्तों आप जो है एक चम्मच अश्वगंधा चूर्ण ले लीजिए। अब इन दोनों दवा को आपको अच्छी तरह से मिक्स करनी है। कुछ इस तरह से आप मिक्स कर दीजिए। ये देख लीजिए, आपको इस तरह से मिक्स करनी है। यह दो मिनट में पूरी तरह से इसमें मिल करके तैयार हो जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे मैं थोड़ा सा वीडियो को यहाँ पे रोक करके इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेता हूँ। दोस्तों अब हमारे यह दवा देख लीजिए इस तरह से बन करके तैयार है। अब इसका प्रयोग आपको किस तरह से करना है जान लीजिए। दोस्तों यह दवा आपको रात में सोने से पहले पीनी है। जी हाँ, यह दवा आपको रात में सोने से पहले पीनी है। और दोस्तों इस दवा का प्रयोग आपको बिल्कुल ही दूध में मिला करके करना है, आपको नॉर्मल पानी से इसका प्रयोग नहीं करना है। तो आप इस तरह से आधा से एक गिलास दूध रख लीजिए और आपको एक गिलास दूध में करीबन आपको दो चम्मच ये दोनों पाउडर मिला करके पीनी है। एक चम्मच आप जो है शतावरी चूर्ण ले लीजिए और एक चम्मच आपको अश्वगंधा चूर्ण लेनी है और इन दोनों दवा को आपको अच्छी तरह से मिला लेनी है। फिर आपको इसे रात में सोने से पहले पीनी है और सुबह आपको खाना खाने के बाद पीनी है। तो ये दोनों दवा का प्रयोग आपको खाने के बाद ही करना है। तो दोस्तों आप देखेंगे इस दवा के केवल एक ही सप्ताह के प्रयोग से आपके मसल बढ़ना शुरू हो जाएंगे, आपके पीछ के भी गाल फूलना शुरू हो जाएंगे। और अगर यह दवा आप लगातार दो महीने तक प्रयोग कर लेते हो तो आपके वजन काफ़ी तेज़ी से बढ़ने लगेंगे, आप मोटे हट्टे कट्टे दिखने लगेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे नई महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक्स, नमस्कार।